अ, सबसे पहले सभी को सादर प्रणाम। और जब भी कुछ अच्छा चीज़ होता है या अच्छी फिल्में बनती हैं तो अपने आप हल्ला होता है। और हमने के भोजपुरिया ऐसा पॉजिटिव वाइब्स हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में, और भोजपुरी में कहला कि अतना ना हल्ला कर दिया जाओ, अतना ना अपना चीज़ के आ, बेहतरीन बना दिया जाओ कि लोग सोचे पे मजबूर हो जाओ कि भाई ई हल्ला कहाँ से सुनाता।
हम्म।
तो फिल्म के नाम बा हो हल्ला, जेकर डायरेक्टर बने आनंद सिंह जी, आ, प्रोड्यूसर है नवीन सर और गोविंद गिरी सर, और एक नई टीम, ये लोग की पहली फिल्म है। प्रोड्यूसर्स जो हमारे हैं, आ, वो लोग की सोच है कि एक अच्छी फिल्म, एक मोटिवेशनल और एक संदेश भरा फिल्म, साथ में अपने कल्चर को लेके चलना है। तो इस फिल्म में आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। साथ ही आ, हमारी जो टेक्नीशियन टीम है, हमारे डीओपी आयुब अली खान सर और अल्तमस भाई, साथ में उनका साथ दे रहे हैं दीपक भाई, और उनके डायरेक्टर सर के जो इस एसोसिएट टीम है लिटिल भाई, वरुण भाई, आकाश जी, एंड जितने भी आर्टिस्ट हैं, खास करके विनीत विशाल जी, अपना सोनू पांडे भाई, बबलू खान, साहबलाल धारी, जय सिंह भैया, सुधा झा जी, राम सुजान सिंह जी, बंधु खन्ना जी, और भी बहुत सारे कलाकार हैं इसमें, जो सभी लोग मिल के, हम अकेले हल्ला नहीं कर रहे हैं, साथ में हमारी एक्ट्रेस जो है Kajal Yadav जी, तो सभी लोग मिल के हो हल्ला कर रहे हैं कुछ ऐसी चीज़ के लिए जो जो भी ये फिल्म देखेगा लगेगा कि वो उसकी अपनी कहानी चल रही है।
हम्म, साथ में जो आपने बोला Kajal Yadav, केमिस्ट्री कैसी होने वाली है?
देखिए, कैसे कल्लू कैसे काजल, काजल के बिना कुछ नहीं होता है।
हाँ।
आप कितना भी श्रृंगार कर लीजिए, अगर आप काजल ना लगाइए तो सारा श्रृंगार अधूरा है। नाम ही काजल नहीं, वो काजल है भी। हमारी फिल्म उनके बिना अधूरा है, क्योंकि हमारा जो कैरेक्टर है वो उनके बिना अधूरा था।
हम्म।
तो Kajal Yadav जी बहुत ही अच्छी सेट पे इतनी मतलब मतलब उनका नेचर ऐसा है कि बहुत शांत रहती हैं, लेकिन काम जब भी करती हैं तो दिखता है काम, और बहुत सिंसियर है, बहुत ही अच्छी परफॉर्मर है, तो मज़ा आ रहा है।
क्या मतलब आपके लाइफ में ये फिल्म किस तरीके से चेंजिंग होने वाला है? मतलब अ, ये इस फिल्म को ग्राफ आप कैसे अपने करियर में देखते
देखिए, हर आर्टिस्ट जब भी कोई नई फिल्म करता है तो सोचता है कि हम अलग बनाएंगे। हर डायरेक्टर की सोच होती है हम अलग बनाएंगे। अब बनते बनते कुछ अलग बन जाती है, कोई कोई फिल्म कुछ ज़्यादा ही अलग बन जाती है।
हैं? हम्म।
और कुछ फिल्में जो होती हैं एक आर्टिस्ट के कैरियर में और एक जो डायरेक्टर होते हैं या प्रोड्यूसर होते हैं या जितने लोग काम करते हैं उनके कैरियर में एक छाप छोड़ती है कि नहीं ये फिल्म हम अच्छा बनाए हैं।
हम्म।
वैसी ही ये फिल्म है, हमें लगता है कि ये फिल्म जब लोग देखेंगे तो बोलेंगे कि नहीं हर एक चीज़ बारीकियों पे काम हुआ है, आ, हर एक वो चीज़ मतलब कहला नहीं कि कोताही नहीं के बरतल जात, प्रोड्यूसर्स के तरफ से भी और हम एक्टर के तरफ से भी।
हम्म। हम्म। हाँ, लोग कहते हैं कि आजकल भोजपुरी फिल्में कल्ट बनाई जा रही है, कल्ट बनाई जा रही है। क्या वाकई में ही भोजपुरी फिल्मों में और ये आपका फिल्म कल्ट की तरफ की इशारा करता है?
देखिए, कोई भी फिल्म चाहे मतलब कोई भी फिल्म हो, मैं नहीं बोलता हूँ कि बड़ी पिक्चर या छोटी पिक्चर या जो भी, पहली बात तो फिल्म फिल्म होती है, चाहे वो छोटी हो या बड़ी।
हम्म। हम्म।
कभी-कभी क्या होता है कि लोग छोटी फिल्म बोलते हैं और वो बड़ी हो जाती है, और कभी-कभी कोई बड़ी फिल्म होती है वो उतना रिस्पॉन्स नहीं देती है जो देनी चाहिए।
हम्म।
तो मैं दूसरों के बारे में नहीं बोलूँगा, मैं अपने फिल्म के बारे में बोलूँगा कि आप जब फिल्म देखेंगे तो आप कहेंगे कि नहीं, कुछ, कुछ तो डिफरेंट है और कुछ मज़ेदार है। वो ऐसा नहीं कि बहुत अलग है, है वही चीज़ है, लेकिन प्रेजेंट अपने तरीके से डायरेक्टर कर रहे हैं।
हम्म।
इस फिल्म में आप विदाउट मेकअप काम कर रहे हैं, नाम है, और आप जो है करिया भी दिख रहे हैं, नाम तो कल्लू जी है, ये है जो उपनाम आपको पब्लिक के प्यार से मिला है।
<laughs> नहीं, इसमें मैं ब-, इसमें जो कैरेक्टर है, एक हीरो वही, अ, मेरे हिसाब से रियल हीरो होता है जो अपने कैरेक्टर को अच्छे तरीके से निभाए, अपने फिल्म के कैरेक्टर को अच्छे तरीके से जिए। तो इस फिल्म में मैं एक लोहार का बेटा बना हूँ और जैसा मैं हूँ, अ, वैसा इस कैरेक्टर में नहीं जा रहा था। तो हमारे प्रोड्यूसर ने बोला कि, जो हमारे डायरेक्टर है, सॉरी डायरेक्टर सर ने बोला कि थोड़ा सा आपको हल्का सांवला दिखना है और थोड़ा मेहनती दिखना है, तो उन्होंने ऐसा बोला। फिर ये सब ड्रेसअप व्रेसअप वहीं दिए हैं। बाकी ना अंगूठी है, ना चैन है, ना कुछ है, बस एक सिंपल लड़का जिसका सपना है कुछ कर गुजरने का, तो वो इस फिल्म में, अ, करेगा।
तो यूथ को कितना मैसेज मिलेगा आपके कैरेक्टर से और आपकी समझ?
अ, यूथ को ये मैसेज मिलेगा कि अगर कोई भी लड़का चाह दे कि मुझे ये काम करना है तो वो नामुमकिन नहीं है, मुमकिन है। बस उसके लिए मेहनत, उसके लिए मेहनत और उसके लिए दिमाग। आज के समय में ये बहुत ज़रूरी बा। आजकल लोग दिल से ना दिमाग से चलाता, ये सच्चाई बा, ये रियल लाइफ के है, मतलब, अ, ये फिल्म में ना रहा, ये हम अपना तरफ से बोलते नहीं कि आजकल लोग दिल से ना दिमाग से चलाता। और जरूरी बात जो दिमाग से चले ओकरा से दिमाग से ही चले के चाहिए, और जो दिल से चले ओकरा से दिल लगा के चले के चाहिए। दिल टूट जाता है, दिमाग नहीं टूटता है। हम लोग बिहारी लोग के पास और उत्तर प्रदेश में जो लोग रहते हैं उन लोग के पास दिमाग ही है और कुछ नहीं है, दिमाग और मेहनत। बाकी हम लोग जहाँ भी जाते हैं, मैंने इसके ऊपर पहले जो फिल्म किया था जमशेदपुर, उसमें भी ये कहानी है कि हम लोग जहाँ भी जाते हैं ईमानदारी से काम करते हैं, मेहनत करते हैं, और हम अपने बारे में नहीं, हम जहाँ जाते हैं वहाँ के लोगों के बारे में सोचते हैं। तो इस फिल्म में भी ये भी दिखाया जाएगा।
तो जो फिल्मों का, अ, कितना अलग ग्राफ बनने वाला है जी, एक तरफ तो जो है सास बहू वाला जो है बन रही फिल्में, एक तरफ आप जो ये सिनेमा कर रहे हैं अभी जो सबसे,
देखिए, अ, हम भी अपने कैरियर में अगर महीने में, अ, साल में अगर छः सात फिल्में करते हैं तो सोचते हैं कि हर प्रकार की फिल्में करें, अ, फैमिली ड्रामा भी हो, क्योंकि आप देखे होंगे अभी जैसे एनिमल ही फिल्म ही आई थी तो उसमें फैमिली का भी दिखाया गया था, थोड़ा बहुत लोगों ने, अ, उंगली उठाई थी उस पर, थोड़ा बहुत था ऐसा कुछ, उसमें फैमिली भी दिखाई गई थी, उसमें एक्शन भी दिखाया गया था, उसमें सारी कुछ थी। जैसे प्रेम रतन धन पायो था, फैमिली ड्रामा भी था, हमारी भोजपुरी में देख लीजिए जितनी भी हिट हिट फिल्में हुई हैं, परिवार फिल्म है दिनेश भैया की, उसमें फैमिली दिखाया गया है, चाहे ब- मेरी ही फिल्म थी एक आवारा बलम, फैमिली थी, एक्शन था। तो हर आर्टिस्ट चाहता है कि हम हर प्रकार की फिल्में करें। तो मेरी भी यही सोच है कि अगर मैं अ, साल भर में पाँच छः सात फिल्में करता हूँ तो दो फिल्में मैं फैमिली ड्रामा करूँ, दो एक्शन करूँ, दो मोटिवेशनल सिनेमा मैसेज वाला करूँ, और मतलब कुछ कुछ डिफरेंट। तो ये सिनेमा थोड़ा सा डिफरेंट है। आगे जो मैं करने वाला हूँ वो प्रॉपर फैमिली ड्रामा है। तो फिल्म हर प्रकार के बनावे के चाही कि हमार माइयो बहन चाची लोग खुश होकस लोग। अभी शादी मुबारक हम कनी शुभ घड़ी आयो जौन की यूट्यूब पे अभी आ चुकल बा, तो ओकरा के भी काफ़ी लोग प्यार देता रहे। एक फिल्म अभी रिलीज हुई है यूट्यूब पे, अभी फुल फिल्म आ चुकी है, क्योंकि अभी लोग बोलते हैं यूट्यूब पे क्यों नहीं आ रही। राज फिल्म है जो हॉरर है, पहली बार मैंने मतलब हॉरर, और उसमें दो बच्चे हैं, उस दोनों बच्चों का इमोशन दिखाया गया है। तो हर प्रकार के फिल्में हम कर रहे हैं और लोग प्यार भी दे रहे हैं, आशीर्वाद भी दे रहे हैं।